हेलो स्टूडेंट्स, मैं संदीप सिंह वेलकम करता हूं आपका अपने ही channel magnet brains Hindi medium पर, जहां पर मिलता है आपको complete school education free of cost. तो जैसा कि हम मिला करते हैं हमारे Physics सब्जेक्ट के साथ, और इन दिनों हमारे एग्जामिनेशन बहुत ज्यादा पास है और हम कर रहे हैं अपने सभी चैप्टर्स को अलग-अलग फॉर्मेट से तैयार। मतलब हमने अपने चैप्टर्स को concept videos, one shot revision videos के माध्यम से तो तैयार किया ही, साथ ही साथ हम लोगों ने देखा न्यूमेरिकल क्वेश्चंस को भी चैप्टर वाइज, फिर हम लोगों ने देखा एमसीक्यूज क्वेश्चंस, उसको भी चैप्टर वाइज कवर अप किया, फिर हम लोगों ने बात किया प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की। इसके साथ ही साथ अब क्या डिस्कस कर रहे हैं भाई, तो अब हम बात करना चाह रहे हैं assertion & रीजन टाइप के क्वेश्चंस को। ये भी हमारी NCERT हमारी, अ, बुक के अकॉर्डिंगली ये पैराग्राफ को दी जाती है और सीबीएसई वहां से क्वेश्चंस पूछती है। क्या कहते हैं भाई, तो ये देते हैं एक केस, मतलब एक ओपनिंग स्टेटमेंट और उसका रीजन बताते हैं और कहते हैं कि आप बताइए क्या जो मैंने ओपनिंग स्टेटमेंट यानी जो अभिकथन असर्शन है वो सही कहा है, और जो नीचे रीजन लिख रहा हूं वो भी सही है, और क्या ये जो असर्शन है उसका ही कंप्लीट एक्सप्लेनेशन है रीजन, या ऐसा है कि असर्शन अपने आप में सत्य, रीजन अपने आप में सत्य, लेकिन जो अभिकथन है उसका कारण नहीं बता रहा रीजन, या फिर सिर्फ और सिर्फ असर्शन सत्य है रीजन गलत है, या फिर सिर्फ और सिर्फ है ना रीजन सही है असर्शन गलत है। ऐसा करके चार ऑप्शंस होते हैं हमारे पास एंड हमें उनमें से एक आंसर को चुनना होता है। ऑब्वियसली हमारे साइंस में हमारे तीनों ही सेगमेंट से उठा करके एक एक क्वेश्चंस आमतौर पे सैंपल पेपर्स के माध्यम से भी हमने देखा कि देखने को मिल जाते हैं, मतलब एक Physics से, केमिस्ट्री से और एक बायोलॉजी से। बट ऐसा जरूरी नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ Physics या फिर सिर्फ और सिर्फ केमिस्ट्री या सिर्फ और सिर्फ बायोलॉजी से हमें assertion & रीजन टाइप के क्वेश्चंस देखने को मिले। सो दैट हमने क्या प्लान किया, हमने प्लान किया कि क्यों ना हम हर चैप्टर के maximum possible assertion & reason type के क्वेश्चंस को कर लें। एक तो हमारा कॉन्सेप्ट तैयार होगा ही होगा कि भाई ये जो, अ, कॉन्सेप्ट है इसके पीछे, इसके पीछे कौन सी लॉजिक लग रही है, ये सब कुछ तो हमारा तैयार होगा ही होगा। साथ ही साथ क्या होने वाला है भाई, तो हमारा एक और बेनिफिट हो जाता है, वो चैप्टर फिर से रिवाइज हो जाता है। तो मतलब शुरू कर लेते हैं हम chapter number 13 assertion & reason, विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव को, और देखते हैं जरा इसके सारे कॉन्सेप्ट्स को एक बार अलग नजरिए से, assertion & रीजन वाले नजरिए से। तो भाई जैसा कि पता है मैग्नेट ब्रेन्स अब हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स के लिए भी लेकर के आ गए हैं आपके बुक्स एंड ई बुक्स को। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, लिंक को फॉलो कीजिए एंड फटाफट से ऑर्डर कर लीजिए अपने बुक्स एंड ई बुक्स जो कि एक्सक्लूसिवली मैग्नेट ब्रेन्स द्वारा आपके लिए डिजाइन की गई है, जो कि आपके एग्जामिनेशन में बहुत मददगार साबित होने वाली है। तो शुरू करते हैं ना इस सेशन को, जहां पे हमारे पास सबसे पहला क्वेश्चन आने वाला है भाई, Chapter नंबर 13 का, और उसके पूर्व में हम डिस्कस कर रहे थे कि भाई ये ऑप्शंस कैसे दिए जाते हैं, होता क्या अल्टीमेटली। तो जैसा कि प्रीवियस वन चैप्टर से आप हमारे साथ कनेक्टेड हैं तो आपको ये इंस्ट्रक्शन अब तक तो आदत हो गई है, बट स्टिल कोई अगर पहली बार इस बात को देख रहे हैं, पहली बार इस चैप्टर को ही सीधे लॉग इन किया, तो फिर भी मैं डिस्कस कर लेता हूं आपके साथ कि भाई होता क्या है। दो कथन होते हैं, एक assertion कहते हैं, अभिकथन कहते हैं, दूसरा उसका कारण होता है, रीजन होता है। उसके बेसिस पे चार ऑप्शन है, इनमें से कोई एक सही ऑप्शन होता है कि भाई assertion और रीजन दोनों सत्य हैं तथा रीजन जो है वो assertion का ही कंप्लीट एक्सप्लेनेशन है कि भाई वो उसका वर्णन कर पा रहा है कि ऐसा अगर हो रहा है तो क्यों हो रहा है। दूसरा यह है कि assertion और रीजन अपने आप में सत्य है, लेकिन रीजन assertion को एक्सप्लेन नहीं कर रहा। मतलब मैं कहता हूं assertion में ओम के नियम की बात करता हूं assertion में, और रीजन में मैं कहता हूं कि धारावाही से जब विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है तो उसके चारों तरफ चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है। ये दोनों बातें सत्य हैं, लेकिन एक दूसरे का एक्सप्लेनेशन ये पूरक नहीं है, तो ऑप्शन नंबर बी आ जाता है। वैसे में एक ऐसा होता है कि भैया एक सत्य है दूसरा असत्य है, पहला स्टेटमेंट सत्य है दूसरा गलत है। अगला ऑप्शन है कि भाई पहला ही स्टेटमेंट मतलब assertion जो है वो गलत है और रीजन है वो सही है। तो क्यों ना इसको क्वेश्चन के माध्यम से समझता कि और बेहतर समझ में आए। Let's start our question. Question number first is कि अभिकथन में कह रहे हैं एक सीधे कंडक्टर, कंडक्टर का मतलब समझकर चालक की बात कर रहे हैं, के माध्यम से धारा प्रवाह की दिशा बदलने पर कंडक्टर के चारों ओर जो चुंबकीय क्षेत्र थी उसकी दिशा उलट जाती है, पलट जाती है। तो बात तो सही लग रही है, क्योंकि ऑर्स्टेड ने एक्सपेरिमेंट किया था और उन्होंने बताया था कि जब विद्युत धारावाही से आप विद्युत धारा प्रवाहित करते हैं तो धारावाही के चारों तरफ चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है। लेकिन जब आप धारावाही की दिशा को उत्क्रमित कर देते हैं, मतलब बदल देते हैं, तो उसमें चुंबकीय क्षेत्र की दिशा भी बदल जाती है। मतलब ऐसा कह रहे हैं कि अगर एक कंडक्टर है, इसमें करंट ऊपर की तरफ जा रहा है, तो जो डिफ्लेक्शन आपको इस मैग्नेट में मिलेगा, ठीक है, जो डिफ्लेक्शन, जो विक्षेपण इस चुंबक में आपको देखने को मिलेगा, अगर विद्युत धारा की दिशा आप बदल देंगे तो इसमें उसके विक्षेपण की भी दिशा बदल जाएगी। बात सही है, है ना, यह समझ में आती है। कारण भी है क्योंकि विद्युत चुंबकीय क्षेत्र की अगर हम बात करते हैं, चुंबकीय क्षेत्र एक वेक्टर क्वांटिटी, कैसी क्वांटिटी भाई? वेक्टर क्वांटिटी, सदिश राशि। और सदिश राशि में क्या होती है भाई? डायरेक्शन इंपॉर्टेंट होती है। विद्युत धारा की दिशा बदलेंगे तो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा भी बदल जाएगी। बात सही है। ओवर। चालक के चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा बाएं हाथ के अंगूठे के नियम अनुसार दी जाती है। भाई ऐसा तो कुछ नहीं पढ़ा अपन ने, या कहीं कंफ्यूज हो गए आप भी कि बाएं हाथ के अंगूठे का नियम था। नहीं भाई, दाहिने हाथ के अंगूठे का नियम था, जिसमें दाहिने हाथ का अंगूठा बताता विद्युत धारा की दिशा को, आन उंगलियों का जो घुमाव था ये बता रही थी हमारी चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को। बाएं हाथ के कोई अंगूठे का नियम नहीं था, है ना। बाएं हाथ का फ्लेमिंग का नियम था। ये ठीक है ना, ये एक नियम था, ठीक है ना, जिसमें हम बात कर रहे थे कि इसमें भाई कि ये चुंबकीय क्षेत्र है, विद्युत धारा है, तो ये बल की दिशा होगी। लेकिन यहां पर जब आपके सामने ऐसी कंडीशन दी गई है जहां पे ऑर्स्टेड एक्सपेरिमेंट की बात करें, वहां पे ये नहीं था। दाहिने हाथ के अंगूठे के नियम के अनुसार जरूर बता सकते हैं कि दाहिना हाथ अगर इंडिकेट करा विद्युत धारा की दिशा को, तो फील्ड लाइंस चुंबकीय क्षेत्र की दिशा यहां पर अंदर की तरफ होगी और यहां पर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा बाहर की तरफ। चुंबकीय क्षेत्र की दिशा इनसाइड शो करने के लिए क्रॉस लगाते हैं और बाहर आने के लिए डॉट लगाते हैं। मैंने आपको कहा भी कि अभी हम करने वाले क्या भाई, इस चैप्टर को अल्टीमेटली रिवाइज ही करने वाले, तो मतलब जितनी बार ये टॉपिक्स आते जाएंगे मैं दोबारा आते बार, चार बार, पांच बार आपको एक्सप्लेन करता जाऊंगा, ताकि आपको एग्जामिनेशन में कहीं पर भी कोई भी थोड़ी सी भी डाउट नहीं आए, क्योंकि हम इस बार टारगेट करके बैठे हैं कि भैया फुल आउट ऑफ फुल, पूरे में से पूरे नंबर चाहिए और आएंगे भी बहुत आसानी से। तो क्या समझ गए, हमने कह दिया राइट हैंड थंब रूल को फॉलो करती है, लेफ्ट हैंड थंब रूल कुछ होता ही नहीं है, तो मतलब ये तो गलत हो गया ना। तो क्या आपको इसमें से कौन सा ऑप्शन लग रहा है कि भैया असर्शन, अभिकथन तो सही है, रीजन गलत है, कुछ है क्या? बिल्कुल है, ये सी ऑप्शन देखिए, असर्शन सत्य है, अभिकथन सही है, लेकिन रीजन कारण गलत है। ठीक, C is the correct one. अच्छा, क्रॉस वेरीफाई भी हो गया भाई, सी ही है वो जो कि सही है। चलिए आगे बढ़ता हूं क्वेश्चन नंबर सेकंड में। एंड अगर आपको आंसर इसके पता है तो भैया वीडियो पॉज कीजिए और आंसर टाइप कीजिए जल्दी से, है ना। क्या है देखिए, धारावाही परिनालिका के अक्ष पर किसी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र का परिमाण परिनालिका से प्रवाहित होने वाली धारा के व्युत्क्रमानुपाती होता है। कह रहे हैं कि धारावाही परिनालिका के अक्ष पर, ठीक है, ये एक धारावाही परिनालिका है, इसके अक्ष पर, तो मतलब मान लीजिए इसके अक्ष पर मैं यहां कहीं पे बात कर लेता हूं, यहां से जो चुंबकीय क्षेत्र इसके ऊपर उत्पन्न होगी, जो मान लीजिए एक छोटे से कट से हम इससे देख रहे हैं कि यहां पर चुंबकीय क्षेत्र कितनी आ रही है, ठीक है, मैग्नेटिक फील्ड लाइन से यहां पर कितनी मिल रही है मेरे को, इसका जो परिमाण है परिनालिका से प्रवाहित होने वाली धारा के व्युत्क्रमानुपाती होता है। मतलब कहता है कि इसमें से अगर आई एम्पियर धारा प्रवाहित कर रहे हैं तो यहां पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल है वन अपॉन, मतलब इनवर्सली प्रोपोर्शनल है स्क्वायर ऑफ धारा के, ऐसा ही कुछ कहना है क्या, प्रवाहित होने वाली धारा के, सिर्फ और सिर्फ, तो स्क्वायर नहीं है ना, सिर्फ और सिर्फ धारा के, मतलब आई के व्युत्क्रमानुपाती ऐसा कह रहे हैं। ठीक है, चलिए करते हैं बात, है ना। धारावाही परिनालिका के अक्ष पर किसी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र का परिमाण परिनालिका के प्रति इकाई लंबाई के घुमावों की संख्या के समानुपाती। ये जो मैंने बनाया था ना, ये ये एक छोटी सी डीएल डिस्टेंस के लिए बनाया था, प्रति इकाई लंबाई। इसकी लंबाई अगर नंबर ऑफ टर्न्स अगर बढ़ती चली जाएंगी तो इसमें फेरों की संख्या बढ़ेगी, तो यहां पर जो इंटेंसिटी, जो यहां पर मैग्नेटिक फील्ड लाइंस की जो ताकत होगी, तीव्रता होगी, वो बढ़ेगी। ये बात सही है। तो मतलब क्या समझ में आ रहा है भाई डी, कि ये गड़बड़ है, ये गड़बड़ है। जब हम कह रहे हैं एक तरफ कि इसमें नंबर ऑफ टर्न्स बढ़ाएंगे तो यहां पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता बढ़ेगी, तो सीधी बात है वो धारा की कैसी व्युत्क्रमानुपाती नहीं हो सकती। मतलब पहला स्टेटमेंट गलत है, दूसरा स्टेटमेंट सही है, यानी असर्शन गलत है लेकिन जो रीजन है ये सही है। असर्शन गलत एंड रीजन जो है ये करेक्ट है। ठीक है भाई, चलिए आगे बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्ड, एक कंपास सुई वर्तमान, भाई अल्टीमेटली धारा है ये, है ना, धारा ले जाने वाले तार के पास रखी जाती है। किस, क्या ले जाना है भाई? धारा, ठीक है, करंट की बात कर रहे हैं। ठीक, देखिए जब एक कंपास सुई धारा ले जाने वाले तार के पास रखी जाती है, ठीक है, तब तार में विद्युत धारा का परिमाण बढ़ाया जाता है तो दिक्सूचक सुई का विक्षेपण कम हो जाता है। ये कह रहे हैं कि ये एक करंट कैरिंग कंडक्टर है, यहां पर एक मैग्नेटिक नीडल रखी गई है, जब इसमें आई का मान बढ़ाएंगे तो यहां पर जो विक्षेपण है वो कम हो जाता है। ये तो गलत बात लग रही है ना। धारा का मान आप जैसे जैसे बढ़ाते हैं वहां पर जो डिफ्लेक्शन है वैसे वैसे बढ़ना शुरू हो जाता है, क्योंकि चुंबकीय क्षेत्र की जो तीव्रता है ये धारा के मान पर निर्भर करती है, समानुपाती, क्योंकि व्युत्क्रमानुपाती तो अभी काटा, क्योंकि व्युत्क्रमानुपाती नहीं होता, समानुपाती होता है। जैसे जैसे आप धारा का मान बढ़ाते हैं चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता भी बढ़ती चली जाती है। तो ये तो बात खत्म होगी, ये गलत है। धारा बढ़ाने पर चालक के पास एक बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की शक्ति जो है, तीव्रता जो है वो बढ़ जाती है, ये बात सही लग रही है, ये बात सही है भाई, मतलब डी ऑप्शन। असर्शन जो है वो क्या है, गलत है, एंड जो रीजन है वो बिल्कुल सही है, तो इसलिए कह रहे हैं ए असत्य और आर सत्य। ठीक है, कोई समस्या यहां पर नहीं है कि भैया ये बात बिल्कुल हमारे दिमाग में है कि धारा अगर आप प्रवाहित करते हैं और धारा का मान अगर आप बढ़ाते हैं तो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मान भी बढ़ जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्थ की बात करते हैं। अभी कहते हैं ना, असर्शन में कह रहे हैं कि एक कंपास सुई को एक करंट ले जाने वाले तार के पास रखा जाता है, मतलब विद्युत धारा ले जाने वाले तार के पास रखा जाता है। जब कंपास सुई को तार से दूर विस्थापित किया जाता है तो कंपास सुई का विक्षेपण कम हो जाता है। बात तो सही लग रही है, क्या कह रहे हैं देखिए, आई एम्पियर की धारा चल रही है, ये हमारी एक कंपास सुई, इसको जैसे जैसे आप दूर ले जाएंगे, मतलब धारावाही से जैसे जैसे दूर होते जाएंगे चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता कम होती जाएगी। एक बात समझाता हूं मैं आपको, होता क्या है जब नॉन कांटेक्ट फोर्स की बात करते हैं ना, जब हम अस्पर्शी बल की बात करते हैं जो संपर्क में नहीं है ऐसे बलों की बात करते हैं, तो वो हमेशा ही दूरी के व्युत्क्रमानुपाती होता है। मैं सीधे लिख देता हूं यहां पे, देखिए, और मैं अभी आपको सिखाऊंगा भी। देखिए, अस्पर्शी बल हमेशा ही दूरी के व्युत्क्रमानुपाती होते हैं।
जैसे मैं कहता हूं चुंबकीय बल की ही बात कर रहे हैं हम यहाँ पे, तो दो चुंबक लीजिए, आप क्या समझते हैं, ये मैं ये वाला धारावाही वाली बात छोड़िए, मैं कहता हूं एक चुंबक एक दूसरा चुंबक, पहले चुंबक को यहां रखिए, दूसरे चुंबक को जैसे जैसे दूर ले जाते जाएंगे इससे, इस चुंबक से, इस पे लगने वाले बल का मान क्या होता जाएगा, कम होता जाएगा, और जैसे जैसे पास लाएंगे बल का मान बढ़ता चला जाएगा। मतलब क्या, दूरी से क्या समझ रहे हैं, दूरी आपने बढ़ाई थी तो बल का मान कम होने लगा, और दूरी आपने कम करी तो बल का मान बढ़ने लगा। जैसे गुरुत्वाकर्षण बल है, चुंबकीय बल है, विद्युत आवेश बल है, ये सब अस्पर्शी बल है और इनमें यही काम होता है, दूरी बढ़ाइएगा बल का मान कम होने लगेगा। Not even this, if I am talking about the exact form, that is one upon square of distance, मतलब क्या भाई, एक बटा दूरी का वर्ग, मतलब आप दो कदम से आगे बढ़ेंगे और आपकी जो स्ट्रेंथ है वो चार गुनी कम हो जाएगी, है ना, स्क्वायर में कम होगी। ठीक है, इसको और अच्छे तरीके से समझाता हूं। एक सबसे सिंपल सा जो आपका वाईफाई राउटर है, है ना, जहां से वाईफाई आपको मिलता है, इससे आप दूरी बढ़ाओ, जैसे जैसे ये अस्पर्शी टाइप ही है, काइंड ऑफ वायरलेस है, तो जैसे जैसे दूरी बढ़ाते हैं हमको सिग्नल स्ट्रेंथ कम मिलने लगती है ना, सिग्नल स्ट्रेंथ उतनी ज्यादा नहीं मिलती, सिग्नल स्ट्रेंथ कम लगती, कम होने लगती, कम होने लगती। तो सीधी बात, जैसे जैसे इससे दूरी बढ़ाते हैं सिग्नल स्ट्रेंथ कम होती है, और सिग्नल स्ट्रेंथ कम हो रही है मतलब अब तो समझ में आ गया ना, अस्पर्शी बल अगर होगा तो भैया दूरी बढ़ाने पर उसका इंपैक्ट, उसका मान कम होता जाएगा। तो बात तो बिल्कुल सही है कि तीव्रता धीरे धीरे कम होगा जब आप इससे दूर जाएंगे। ठीक, चलिए आगे बात करते हैं। रीजन कह रहे हैं किसी धारावाही चालक से दूर जाने पर चुंबकीय क्षेत्र की शक्ति कम हो जाती है। बिल्कुल सही बात है। ये क्यों कम हो रहा है? क्योंकि अगर आप मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को देखेंगे, कहां से, इस कंडक्टर से जैसे जैसे दूरी बढ़ाते जाएंगे आपको उसकी इंटेंसिटी कम होती जाती है। अर्थात बात समझ में आ रही है कि assertion और रीजन दोनों ही सही हैं, और जो रीजन है, ये जो रीजन है ये एक्सप्लेन कर पा रहा है ना, ये इसका कारण बता पा रहा है ना कि ऐसा क्यों हो रहा है, क्यों विक्षेपण कम हो रहा है, क्योंकि दूर जा रहे हैं तो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता कम हो रही है। तो मतलब इसका रीजन बता पा रहे हैं, A option is the correct one. I hope आपको बात समझ में आ रही है कि इन ऑप्शंस में कैसे सेलेक्ट करना है। Over to the question number fifth, and the question is कि भाई किसी धारावाही वृत्ताकार कुंडली के केंद्र में उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता कुंडली के माध्यम से प्रवाहित धारा को बढ़ाने पर बढ़ जाती है। मतलब कह रहे हैं एक वृत्ताकार कुंडली है, इसमें से आई एम्पियर की धारा बढ़ा बाहर है, इसके जो केंद्र पर, इस केंद्र पर, ठीक है, अगर आपने वृत्ताकार कुंडली का ये केंद्र की बात करें, इसमें अगर धारा आई का मान में बढ़ोतरी करें, जैसे मान लीजिए अभी आपने तीन एम्पियर की धारा प्रवाहित करी है, बढ़ा करके इसको नौ एम्पियर की धारा कर दी, तो मतलब बढ़ गया ना मान। अगर आपने धारा का मान बढ़ाया तो कहना ये केंद्र पर तीव्रता जो है, चुंबकीय क्षेत्र की जो तीव्रता है, इसका मान भी बढ़ जाएगा। ठीक है भाई, ठीक है। क्यों कह रहे हैं ऐसा? क्योंकि चुंबकीय क्षेत्र की शक्ति कुंडली में प्रवाहित धारा के व्युत्क्रमानुपाती नहीं भाई, ये व्युत्क्रमानुपाती नहीं, समानुपाती होता है।
ठीक है, क्या होता है? समानुपाती होता है भाई, है ना, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। तो जैसे जैसे आप धारा का मान बढ़ाते हैं वो बढ़ते, ये एक दूसरे को कॉन्ट्राडिक्ट खुद ही कर रहे हैं ना। एक तरफ कह रहा है कि बढ़ाएंगे तो बढ़ जाएगी, दूसरी तरफ कह रहा है व्युत्क्रमानुपाती। अरे भैया व्युत्क्रमानुपाती होती तो घट जाती ना। तो रीजन वाला स्टेटमेंट भैया गलत है, असर्शन वाला स्टेटमेंट सही है। यानी ऑप्शन नंबर सी जो दिख रहा है वो आपको वो बिल्कुल सत्य हो जाएगा कि असर्शन सत्य है किंतु रीजन गलत है। ठीक, चलिए आगे बढ़ता हूं अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स में। यहां कह रहे हैं किसी धारावाही वृत्ताकार कुंडली के केंद्र में उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की शक्ति वृत्ताकार कुंडली की त्रिज्या बढ़ाने पर बढ़ जाती है। ऐसा कह रहे हैं क्या कि एक कुंडली है, इसके केंद्र पर छोटी सी कुंडली है और एक ये बड़ी सी कुंडली है। कह रहे हैं कि भैया इसकी त्रिज्या आर कर दी और इसकी त्रिज्या स्मॉल are थी, मतलब छोटी थी और बड़ी थी। अगर कुंडली की त्रिज्या बड़ी कर दी है तो भैया यहां पर केंद्र पर जो धारा का मान है बढ़ जाएगा, और छोटी की है तो केंद्र पर धारा का मान जो है वो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। ऐसा ही कह रहे हैं, है ना, बढ़ाने पर बढ़ जाती। अगले में रीजन क्या दे रहे हैं कि चुंबकीय क्षेत्र की ताकत मतलब तीव्रता परिपत्र कुंडली के त्रिज्या के व्युत्क्रमानुपाती होता है। मतलब कहना चाहते हैं कि ये जो कुंडली बना है इसके त्रिज्या के व्युत्क्रमानुपाती होता है, व्युत्क्रमानुपाती होता है, इसलिए वो कहना चाह रहे हैं कि भैया ये क्या हो जाएगी, ये घट जाएगी। ठीक है, तो क्या कहना है भाई, ये ऐसा नहीं है, जो असर्शन है वो गड़बड़ है, असर्शन नहीं सही है भाई। असर्शन के हिसाब से वृत्ताकार कुंडली के केंद्र पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की शक्ति त्रिज्या बढ़ाने पर बढ़ नहीं जाती, घट जाती है, बढ़ेगी नहीं। त्रिज्या बढ़ाएंगे तो कैसे बढ़ जाएगी भाई? आप एक बात बताओ, ये ये आर जो है ये ज्यादा दूरी है ना। अभी हमने क्या पढ़ा था कि धारावाही से दूरी बढ़ाने पर तीव्रता कम हो जाती है, धारावाही से दूरी बढ़ाने पर तीव्रता कम हो जाती है। तो क्या समझे, तीव्रता जो है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल है ना एक बटा त्रिज्या के। त्रिज्या मतलब क्या, मैं कहता हूं तीव्रता जो है ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल है ना एक बटा दूरी के, यही तो पढ़ रहे हैं। दूरी बढ़ाइएगा आपकी तीव्रता घट जाएगी, बढ़ेगी नहीं। लेकिन यहां पर कह रहे हैं कि भैया अगर आपने त्रिज्या बढ़ा दी तो इंटेंसिटी बढ़ जाएगी ना भाई, त्रिज्या बढ़ा दी तो इंटेंसिटी कम हो जाएगी, क्योंकि केंद्र से इस परिधि की दूरी जो है वो बढ़ गई, दूरी बढ़ गई तो फोर्स कम लगेगा ना, ये तो बढ़ रहे थे देर से। तो सीधी बात क्या हो गया भाई, ए असत्य है, आर सत्य है, रीजन सही है कि भैया तीव्रता जो है वो त्रिज्या के व्युत्क्रमानुपाती होगी। बड़ा सा वृत्त लेंगे तो उसके केंद्र पे कम फोर्सेस देखने को मिलेगा, कम इंटेंसिटी देखने को मिलेगी। छोटा वृत्त लेंगे वहां से दूरी कम होगी केंद्र की तो ज्यादा इंटेंसिटी देखने को मिलेगी। ठीक है, चलिए, तो बात समझ में आ गई होगी, इसके भी आंसर समझ में आ गए। बढ़ता हूं मैं अगले क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। वृत्ताकार कुंडली के फेरों की संख्या बढ़ाने पर धारावाही वृत्ताकार कुंडली के केंद्र में उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता बढ़ जाती है। ये तो बात फैक्ट लग रही है भाई। नंबर ऑफ टर्न्स पे डिपेंडेंट होता है कौन? चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता। अगर आपने नंबर ऑफ टर्न्स ज्यादा रखी है तो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता भी ज्यादा होगी। मतलब अगर एक कुंडली में एक ही फेरा है, दो फेरे हो गए, तीन फेरे हो गए, चार फेरे हो गए, तो नंबर ऑफ टर्न्स जितने ज्यादा होंगे इसमें उतनी ज्यादा इसके केंद्र पर आपको देखने को मिलेगी चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता। बात सही है। आगे, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता गोलाकार कुंडली के घुमावों की संख्या के सीधे अनुपातिक है। मतलब ये कह रहे हैं कि भाई क्यों ऐसा होता है? क्योंकि चुंबकीय क्षेत्र की जो तीव्रता है वो कुंडली के नंबर ऑफ टर्न्स के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। ये बात सही है। ये क्यों बढ़ रही है? क्योंकि नंबर ऑफ टर्न्स के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। जितने ज्यादा घुमाव की संख्या हमारे कुंडली में होगी उतना ही ज्यादा हमको उसके केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता देखने को मिलेगी। अर्थात assertion और रीजन दोनों सत्य हो गए। And reason is the complete explanation of assertion. मतलब ए और आर दोनों सत्य है तथा आर जो है ए की सही व्याख्या है। मतलब ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा हमारा सही आंसर। ठीक, चलिए अच्छी बात है भाई। देखते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट। धारावाही परिनालिका को स्वतंत्र रूप से निलंबित करने पर यह छड़ चुंबक की तरह एनएस दिशा में रुक जाती है। हाँ सही बात है। क्यों रुकती है? क्योंकि हमने एक बात पढ़ी है कि कोई धारावाही परिनालिका होती है वो बिहेव करती है एज अ रॉड मैग्नेट, छड़ चुंबक के तरीके से ही व्यवहारित होती है। मतलब ये रही हमारी एक कुंडली, और इसमें आपको सिखाया भी है, क्या सिखाया भाई कि अगर करंट की डायरेक्शन ऐसी होगी, यहां पे करंट की डायरेक्शन क्लॉकवाइज, सॉरी क्लॉकवाइज दिख रही है, तो अगर क्लॉकवाइज होगी तो भैया यहां पर कौन सा पोल जनरेट होगा? साउथ। क्योंकि जिस भी जगह पे देखिए साउथ पोल कहां होता है, जहां पे ये देखिए ये धारा की दिशा में ही एरो बना है, और नॉर्थ पोल कहां होता है, जहां पर एंटी क्लॉकवाइज होती है। तो ये पोल बन गया इसका साउथ, और ये वाला पोल अब कैसा बिहेव करेगा, नॉर्थ। और हमेशा ये साउथ और नॉर्थ परिनालिका के लेफ्ट हैंड साइड पे जो बनता है वृत्ताकार है ना लूप, उसी में बनाया कीजिए, राइट साइड में नहीं, ताकि आपको याद रह जाए। अगर इसमें एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में करंट बह रहा होता ऐसा, करंट की डायरेक्शन देखिए ऐसी होती इधर की दिशा में, तो यहां पर करंट की डायरेक्शन क्या होती भाई, यहां से ये ऊपर आती है, यहां से ये नीचे जाती है, ऐसी एंटी क्लॉकवाइज। तो यहां पर कौन सा पोल बनता है, ये नॉर्थ पोल के तरीके से बिहेव करता है, फिर ये साउथ बन जाता है। खैर कोई भी साउथ हो कोई भी नॉर्थ हो, ये तो आपको एक कंसेप्ट थी जो कि हमें याद दिलानी थी, दिला दी मैंने। लेकिन मैं बस यहां पर यह कहूंगा आपसे कि भाई कोई भी साउथ कोई भी नॉर्थ चलेगा, मुझे वो मंजूर है। लेकिन ये बात तो है ना कि अगर इसको फ्रीली सस्पेंड कर दिया जाए, इसको यहां से फ्रीली लटका दिया जाए, फ्री इसको क्या कर दे, लटका दे, तो ये तो छड़ चुंबक बन चुका है, जिसके नॉर्थ से फील्ड लाइंस बाहर निकल रही है, साउथ पे आकर टर्मिनेट हो रही है, ये नॉर्थ से बाहर निकल रही है, साउथ पे टर्मिनेट हो रही है। इनसाइड साउथ टू नॉर्थ होती है और आउटसाइड नॉर्थ टू साउथ होती है। तो ये तो बाहर चुंबक हो गया ना, एक छड़ मैग्नेट हो गया। और छड़ मैग्नेट की प्रॉपर्टी क्या है भाई कि एक सिरा हमेशा साउथ में और एक सिरा हमेशा नॉर्थ में जाकर के रुकता है, इसीलिए उसको north pole and south pole भी कहते हैं। उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव होने का कारण है कि अगर आपने एक चुंबक को फ्रीली लटका दिया तो उसका एक सिरा हमेशा साउथ में और दूसरा सिरा हमेशा नॉर्थ में ही रुकता है। तो आंसर कुछ देखें क्या, रीजन पढ़ते हैं ना भैया, आइए। धारावाही सीधी परिनालिका एक सिरा उत्तर तथा एक दूसरा सिरा दक्षिणी ध्रुव की बात ही व्यवहार करता है, सही बात है। ये साउथ और नॉर्थ में क्यों रुकता है? क्योंकि इसका एक सिरा साउथ पोल और दूसरा सिरा नॉर्थ पोल के जैसा बिहेव कर रहा है, एक सिरा साउथ पोल और एक सिरा नॉर्थ पोल के जैसा बिहेव कर रहा है, इसीलिए मतलब असर्शन भी सत्य है और रीजन भी सत्य है, और रीजन कंप्लीट एक्सप्लेनेशन है असर्शन का। जो कारण है वह हमारे अभिकथन का पूर्णतः व्याख्या कर रहा है। अर्थात ऑप्शन क्या दिख रहा है आपको? Option number A, option number A. चलो भैया यहां तक की कहानी क्लियर हो गई और मजा भी आ रहा है क्योंकि बड़े ही आसानी से ना कॉन्सेप्ट्स हमारे क्रॉस वेरीफाई हो रहे हैं। नहीं ऐसा लग रहा है ना कि हमने जो पढ़े थे, जो सीखे थे ना, उसको क्रॉस वेरीफाई किया जा रहा है। क्रॉस वेरीफाई का ऐसा मतलब कि जो हम सोच रहे थे ना उसके क्या क्या पॉसिबल वेज हो सकते हैं, कैसे कैसे हम क्रिटिकल थिंकिंग्स को बढ़ा सकते हैं। इसी के लिए assertion रीजन है भाई, हमारी क्रिटिकल थिंकिंग, क्रिटिकल एबिलिटीज को बढ़ाने के लिए सिर्फ और सिर्फ बहुत ही आराम से रिलैक्स होकर के आंसर करेंगे, सबके आंसर मिलते हैं। और अभी अगला क्वेश्चन आपके सामने है, जब तक करें तब तक मैं एक छोटी सी बात बताते चलूं। अभी जो हमारी सीबीएसई है वो सीधे बस यही चाह रही है आपके मार्क्स बहुत बेहतर हो जाएं, आप खूब सारा नंबर लेकर के आए, ऐसा हमें रिक्वायर्ड नहीं है। हमारी रिक्वायरमेंट ये है कि आपको नॉलेज बहुत सारा हो, आपको उस सब्जेक्ट पे पकड़ हो, आप उसको समझ सकें, रादर दैन कि यू आप है ना एक स्कोर करें। तो मतलब समझ में आ रहा कि हमें अगर हमारी सिर्फ और सिर्फ समझ विकसित कर ली ना, सिर्फ समझ विकसित कर ली तो हमारे मार्क्स तो ऑटोमेटिकली आ रहे हैं ना, बहुत अच्छा रिजल्ट आ रहा है ना हमारे पास में। क्यों भाई? हमारी सिर्फ समझ विकसित करना, और समझ विकसित कौन नहीं करना चाहता भाई? हर कोई चाहता है अपने आप को अपडेटेड करना, है ना। फोन का एक अपडेट आता तुरंत ही लगाते हैं ना अपडेट पे भी अपडेटेड ही चाहिए। वैसे ही हमारे ब्रेन को भी तो अपडेट करना पड़ेगा ना, और अपडेट करने का ये है हमारे पास एक प्यारा सा तरीका है ना। क्वेश्चन नंबर नाइन पे आ चुके हैं। चलिए भैया क्वेश्चन को भी निपटाते हैं साथ साथ, क्योंकि एग्जाम पास में है ना तो वो भी खटक रहा होगा। आओ चलो, टाइम पास बिल्कुल नहीं। घरेलू आपूर्ति में वैकल्पिक करंट का उपयोग किया जाता है। ये करंट है भाई, है ना, ये धारा है।
ठीक है, ये किस क्या है भाई, ये धारा है, वैकल्पिक धारा का उपयोग किया जाता है। कारण क्या है, ऐसी विद्युत शक्ति को ऊर्जा की अधिक हानि के बिना लंबी दूरी तक प्रेषित किया जा सकता है। मतलब कह रहे हैं कि ज्यादा देर तक उसको संचालित किया जा सकता है, ठीक है ना। ऐसी विद्युत शक्ति को, ऐसी पावर को ज्यादा लॉस किए बिना ज्यादा दूर तक संचालित किया जा सकता है। इसके कारण कह रहे हैं कि घरेलू आपूर्ति में जो है, है ना, ऑल्टरनेटिंग करंट, जो हमारी ऑल्टरनेटिंग करंट है एसी, यानी क्या कहते हैं भाई इसको, इसको हम कहते हैं प्रत्यावर्ती धारा। तो प्रत्यावर्ती धारा का उपयोग घरों में किया जाता है, बिल्कुल किया जाता है भाई। एसी की बात कर रहे हैं, एसी हम काम एसी को यूज में लेते हैं और ऐसा इसलिए करते हैं ताकि हम इजीली बहुत सारा उसमें पावर लॉस नहीं हो और दूर तक भेज सकें। तो ये बात बिल्कुल सही है भाई, एसी इसीलिए यूज किया जाता है क्योंकि इसमें पावर लॉस कम होता है, शक्ति का क्षय इसमें कम होता है, ज्यादा दूर तक आप इजीली इसको भेजते हैं, इसका पावर डेसिपेशन नहीं होता। जबकि डीसी को बहुत दूर तक नहीं भेज सकते थे, दिष्ट करंट को बहुत दूर तक नहीं भेजा जा सकता है। मतलब ये जितने एक साइड से दूसरे साइड करंट जो जाता है वो एसी है, जो हमारे घरों में सप्लाई आता है वो एसी है, ठीक है ना। तो चलिए ऑप्शन क्या समझ में आ रहा है भाई, ऑप्शन नंबर ए, ये इसकी व्याख्या भी कर रहा है एंड इसको एक्सप्लेन भी कर रहा है भाई कि ये क्या कहना चाह रहे हैं। Over to question number 10। एक तार के एक गोलाकार कुंडली के केंद्र में चुंबकीय क्षेत्र की ताकत कुंडली के त्रिज्या पर निर्भर करती है। कह रहे हैं कुंडली की जो त्रिज्या रहने वाली है उसके ऊपर निर्भर करती है कौन भाई, गोलाकार जो कुंडली है, ये रही कुंडली, इसके केंद्र पे जो तीव्रता होगी चुंबकीय क्षेत्र की वो इसके रेडियस पे निर्भर करती है। बात सही है, हमने अभी देखा क्या होती है भाई, व्युत्क्रमानुपाती होती है। तीव्रता जो है ये दूरी के व्युत्क्रमानुपाती होती है, हमने यही पढ़ा, डिस्टेंस के व्युत्क्रमानुपाती। अगर इसका रेडियस बड़ा करते जाएंगे तो इंटेंसिटी क्या होती जाएगी, कम होती जाएगी, ठीक है। अगला कारण कह रहे हैं किसी तार की वृत्ताकार कुंडली के केंद्र में चुंबकीय क्षेत्र की प्रबलता कुंडली में तार के घुमाव की संख्या पर निर्भर करती है। हाँ ये बात भी सही है, ठीक है, ये बात भी सही है, ये बात भी सही है, लेकिन नंबर ऑफ टर्न्स का कोई लेना देना नहीं था इस कहानी में। स्टेटमेंट में, अभिकथन में नंबर ऑफ टर्न्स का कोई लेना देना नहीं था, उसमें तो रेडियस की बात करें और दूसरी तरफ कह रहे हैं कि नंबर ऑफ टर्न्स बढ़ाएंगे तो भाई इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटिक फील्ड बढ़ेगी। बात सही है, दोनों सही है, लेकिन एक्सप्लेनेशन नहीं है। मतलब B is the correct one, option B क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा कि assertion और रीजन दोनों सही तो है, अपनी जगह पे ये भी सही, अपनी जगह पे ये भी सही, इन दोनों के बीच में कोई लिंक नहीं है, कोई कंडीशन, कोई कारण, कुछ ऐसा संबंध नहीं है कि भैया ये इस बात को बता रहा है, त्रिज्या वाली बात को बता रहा है। जैसे अभी हमने देखा था त्रिज्या वाली बात में क्या कह रहा था कि एक आके कह रहा था कि भैया इसके व्युत्क्रमानुपाती होता है, तो हमने कहा ना कि हाँ उसका कंप्लीट एक्सप्लेनेशन है, यहां पर ऐसी कोई बात नहीं हो रही, मतलब बी ऑप्शन क्या हो गया, सही। आगे बढ़ते हैं, धारावाही तार अपने पास रखी चुंबकीय सुई को विक्षेपित करता है, बात सही है, कोई नई बात थोड़ी बताई है, है ना। धारावाही तार के चारों ओर एक चुंबकीय क्षेत्र विद्यमान होता है, यह भी बात सही है, ठीक है। क्यों विक्षेपित करता है भाई चुंबकीय चुंबकीय सुई को क्यों विक्षेपित करता है? क्योंकि ऑर्स्टेड ने प्रयोग करके बताया कि धारावाही चालक के चारों तरफ चुंबकीय क्षेत्र होती है और ये चुंबकीय क्षेत्र संकेंद्रीय वृत्त होती हैं। ये चुंबकीय क्षेत्र कैसा होता है? संकेंद्रीय वृत्त होते हैं। संकेंद्रीय वृत्त का मतलब क्या होता है भाई? संकेंद्रीय वृत्त का मतलब होता है कि ये सभी सभी ये जितने भी आप देख रहे हैं विद्युत क्षेत्र की तीव्रता जो बना रहा हूं, ये सबका केंद्र जो होता है वो एक ही बिंदु होता है। मतलब सीधा सिंपल सा समझ में आ रहा है कि आपको ये जो है ना, ये पूरा क्षेत्र अगर आपको पता करना है तो आप सीधे सिंपली समझ लीजिए कि अगर इस तरीके से मैं वलय बनाता जाऊं तो इसका जो केंद्र है, यहां पर से जो वायर पास हो रहा है, यहां पर से जो आपने तार पास किया हुआ है, ठीक है, इस तार के कारण, इस बिंदु के कारण यहां पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ऐसे वृत्ताकार रूपों में होती है और जैसे जैसे इसे दूरी बढ़ाते जाते हैं तीव्रता कम होते जाती है। तो बात सही है, बात क्या है, सही है कि भाई धारावाही के अपने पास, धारावाही तार अपने पास चुंबकीय सुई को विक्षेपित करता है भाई, और क्यों करता है? क्योंकि उसके चारों तरफ चुंबकीय क्षेत्र विद्यमान होता है। मतलब एक्सप्लेनेशन भी है, यानी ए ऑप्शन इसका सही आंसर है। ठीक, चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे आते हैं, बारहवें क्वेश्चन पे। यहां कह रहे हैं अभिकथन assertion में कह रहे हैं कि सोलेनॉइड कॉइल में प्रति यूनिट लंबाई के घुमाव की संख्या बढ़ाकर एक इलेक्ट्रोमैग्नेट की ताकत बढ़ाई जा सकती है। कह रहे हैं जो सोलेनॉइड होता है, ठीक है ना, जो सोलेनॉइड, सोलेनॉइड मतलब भाई परिनालिका है ना, ये प्रेरण कुंडली, मैंने सभी लगभग नाम इस्तेमाल कर लिए हैं जितने इसके संभव नाम है ताकि सब कुछ आपको समझा सकूं। ये हमारी परिनालिका है। कह रहे हैं कि प्रति यूनिट लंबाई के घुमाव की संख्या बढ़ा के, पहले कह रहे थे, जरा देखिए ना, यहां से यहां तक की जो लेंथ एल है इसमें एक दो तीन चार टर्न है। अभी इसी लेंथ में, यही इतने से लेंथ में अभी मैंने नंबर ऑफ टर्न्स क्या किया है, रेडियस उतना ही रखता हूं, है ना। नंबर ऑफ टर्न्स कितने कर दिया, बढ़ा करके आठ कर दिए। तो नंबर ऑफ टर्न्स अगर आपने बढ़ा दिया तो ये कहना चाहते हैं कि इलेक्ट्रोमैग्नेट की ताकत बढ़ाई जा सकती। अब इससे जो इलेक्ट्रोमैग्नेट बन रहा है, जो विद्युत चुंबक बन रहा है, इसकी ताकत बढ़ गई। बात सही है भाई। नंबर ऑफ टर्न्स अगर बढ़ाई जाती है, घुमावों की संख्या, फेरों की संख्या बढ़ाई जाएगी तो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता बढ़ती है, बात सही है। परिनालिका में प्रवाहित धारा को बढ़ाकर विद्युत चुंबक की शक्ति को बढ़ाया जा सकता है, यह भी बात सही है। इसमें जो अमाउंट ऑफ करंट जो पास हो रहा है उसकी धारा की जो वैल्यू है उसमें अगर आपने वृद्धि कर दी, अगर उसको बढ़ा दिया तो भी मैग्नेटिक फील्ड इसमें बढ़ाई जा सकती है, यह बात भी सही। मतलब दोनों ही बातें अपनी अपनी जगह पे सही हैं।
ये भी सही है और ये भी सही है, लेकिन इन दोनों में कोई क्रॉस लिंक, कोई एक दूसरे को एक्सप्लेन नहीं कर रहा, कोई ये नहीं बता। ये इसमें अगर कहता है कि नंबर ऑफ टर्न्स बढ़ाने से हो क्या रहा है, क्यों नंबर ऑफ टर्न्स बढ़ाने से यहां पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता जो है बढ़ रही है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म बढ़ रहा है, ऐसा कुछ नहीं कह रहा ना। नीचे वाले में, नीचे वाले में तो एक नई रामायण गा रहे हैं, कह रहे हैं कि भाई अगर धारा का मान बढ़ा दोगे तो उसके चारों तरफ चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता बढ़ जाएगी, बात सही है, लेकिन इसका एक्सप्लेनेशन तो नहीं है। तो मैंने कह दिया assertion and reason both are correct, but reason is not the complete explanation of assertion. मतलब जो कारण है वो अभिकथन की सही व्याख्या नहीं कर रहा है, सही है वो लेकिन व्याख्या नहीं है, उसका एक्सप्लेनेशन ही है। यानी यहां तक हमारे को समझ में आ गए हमारे क्वेश्चंस और इनके पैटर्न्स भी समझ में आ गए, एंड हमें यह बात पता चल गई कि किस तरीके के क्वेश्चंस हमसे पूछे जाने वाले हैं एग्जामिनेशन में। assertion रीजन वाले क्वेश्चंस बड़े ही ज्यादा तकलीफदायी हो जाते हैं। जैसे पता चलता है ना कि एक नया फॉर्मेट आ रहा है, इसके क्वेश्चंस भी आएंगे क्या, अरे यार ये कैसे होगा, क्या होगा, ये ये बहुत कुछ। अब तो नहीं लग रहा है ना डर, मैंने बोला था ना सेशन कंप्लीट अटेंड कीजिए एंड आपको डरने की कहीं पे भी जरूरत नहीं है। मैं तो अभी ये क्या इसके साथ साथ एक और अनाउंसमेंट देते चलूं कि भैया इसके साथ साथ केस स्टडी वाले क्वेश्चंस और देखिएगा, वो भी चार नंबर का है सीधे सीधे। तो केस स्टडी के क्वेश्चंस को और आप देखेंगे, है ना, उसकी भी सेपरेट आपको वीडियो लिंक्स मिल जाएंगी जहां पर आप केस स्टडी के क्वेश्चंस को भी सेपरेटली करने वाले हैं, क्योंकि मैंने कहा है कि साइंस का जो पेपर अल्टीमेटली आ रहा है अभी सीबीएसई से, उसके पेपर में, उनके पेपर में बेसिकली ऐसा कुछ भी नहीं देना चाह रहे हैं वो जो आपसे ना बोले, आपका नॉलेज टेस्ट करने वाले भाई, आपको समझ कितनी है ये टेस्ट करने वाले, बजाय इसके कि आपसे पूछ रहे हैं ओम का नियम क्या था, आप एक्सप्लेन करो ना। तो इसलिए इस तरीके के क्वेश्चंस को आप बहुत ही ध्यानपूर्वक देखेंगे, समझेंगे, सीखेंगे। एंड अगेन magnet brains तो है ही आपके साथ, जो कि लेकर के आते हैं एक हाई क्वालिटी एजुकेशन और इतने सारे सेगमेंट्स में। मतलब आप चाहे सीबीएसई इंग्लिश मीडियम से हो या फिर सीबीएसई हिंदी मीडियम से हो, आपको आपका कोर्स कंटेंट मिलता है फ्री ऑफ कॉस्ट एंड ये कंप्लीटली NCERT बेस्ड है। अल्टीमेट मतलब है कि आप किसी भी स्टेट बोर्ड से हो, आपके लिए ये पूरा कोर्स कंटेंट अवेलेबल है। क्या क्या मिल जाता है भाई? तो यहां पर मिल जाता है आपको concept videos, one shot revision videos, MCQs, previous year questions, most important question, value based questions, assertion reason, case studies और भी बहुत कुछ। तो सिंपली आपको करना क्या है, आपको बने रहना है Magnet Brains के साथ एंड ये सारे कोर्सेज देखते रहना है एंड अपनी तैयारी पूरी करनी है। साथ ही साथ अगर आप यूपी या बिहार बोर्ड से आते हैं तो आपके लिए तो एक्सक्लूसिव प्लेलिस्ट अवेलेबल है जहां पर आपके बोर्ड के अकॉर्डिंगली सब कुछ अवेलेबल है, along with NTSE, Olympiad, CUET and spoken English. अगर आप इसके लिए ज्वाइन हैं एमबीए तो भैया Magnet Brains के साथ बने रहिए, क्योंकि हम ये सारे कोर्सेज भी लेकर के आते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट और एक्सक्लूसिव आपके लिए।
तो भाई जिस तरीके से आप हमारे YouTube चैनल पे कनेक्टेड है वैसे ही हमारे साथ कनेक्ट हो सकते हैं हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी, that is Facebook, Instagram, Twitter, Telegram पर, जहां पर कोई सजेशंस, कोई सुझाव वो आप हम तक पहुंचा सकते हैं। एंड हमारी तरफ से कोई नई अनाउंसमेंट आती है वो जल्दी से जल्दी हम आप तक पहुंचा सकते हैं। जैसे कि एक अनाउंसमेंट है कि हम लेकर के आ गए हैं एक्सक्लूसिवली हिंदी मीडियम में भी बुक्स एंड ई बुक्स, जो कि वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से जाकर के आप ऑर्डर कर सकते हैं। तो फटाफट जाइए, चेकआउट कीजिए अपने इन बुक्स एंड ई बुक्स को भी एंड अपने आप को और सॉलिड बना लीजिए। तो जल्दी से क्या करना भाई, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब एंड इस अपने दोस्तों में भी शेयर कर दीजिए भाई, क्योंकि उन्हें भी तो बताना है कि Magnet Brains Hindi लेकर के आते हैं क्वालिटी एजुकेशन एक्सपीरियंस टीचर्स के साथ and of course free of cost. तो बने रहिए हमारे साथ, हम मिल रहे हैं अपने अगले चैप्टर के इसी टाइप के क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।